चलिए guys, let's start with another lecture. We are almost on the ending of this chapter now. Okay, so question number 47 से start करते हैं। What are the entries appearing in SLC account? अभी ये वाला जो टेबल है ये टेक्स्ट बुक के अंदर ही कंप्लीट करेंगे। यहाँ पर सब कुछ मैं इनिशियली नहीं बता रहा हूं, थोड़ा सा काम अपने को इधर करने का है, थोड़ा सा काम अपने को एक चार्ट के फॉर्म के अंदर करना है जो इसके नीचे है, ठीक है। आ, तुम्हारी बुक के अंदर, टेक्स्ट बुक के अंदर वो जो चार्ट इसके नीचे है वो तुम्हारे फर्स्ट पेज पर होगा, ठीक है। तो स्टार्ट करें हम लोग, let's start. What are the entries appearing in SLC account? अभी ये मैंने एक SLC account बनाया, obviously debit side, of course credit side, ठीक है। क्या क्या entries आ सकता है, this is my lecture on that and then we are going to be solving the sums, ठीक है। ध्यान से सुनना। सबसे पहले अगर अपने पास opening stock of raw materials कभी हुआ तो वो वाला चीज इधर आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, मैं क्या कर रहा हूं, ये वाला अकाउंट अपना पिछला एक लेक्चर जरा ध्यान से वो याद करो। हम लोग यही वाला जो अकाउंट है ना ऐसे बनाते हैं, एक डेट बना देते हैं, उसके बाद एक रिसीट्स बना देते हैं, उसके बाद एक इश्यूज बना देते हैं और उसके बाद एक बैलेंस बना देते हैं, ठीक है। हर एक जगह पे quantity rate amount, quantity rate amount, quantity rate amount आ जाता है, ठीक है। इन रियलिटी यहां पर बीच में ना यही वाला अकाउंट इन रियलिटी कुछ ऐसे बनता है, ऐसे बनता है ताकि all your methods can be followed, okay. लेकिन क्या है, अगर ऐसे ही सिर्फ बनाएंगे ना तो फिर entries किधर लिखें, तो बीच में ना एक पर्टिकुलर्स का कॉलम भी लोग बना देते हैं, सो देयरफॉर एक पर्टिकुलर्स आ जाएगा, ठीक है। बस मैं अभी तुम लोग को क्या बताने वाला हूं, क्या क्या ट्रांजैक्शंस तुम लोग को आ सकते हैं इन SLC account, वो वाला चीज तुमको ध्यान में रखना है, और कुछ और भी जो नेक्स्ट चार्ट के थ्रू तुम लोग को पता चलेगा, ठीक है। तो सुनो, सबसे पहले रॉ मटेरियल्स तुम्हारे पास कुछ ना कुछ था, that is nothing but your opening stock. अभी रॉ मटेरियल्स और परचेज भी तो करोगे, जब रॉ मटेरियल्स और परचेज करोगे तो एंट्री क्या आ जाएगी, SLC account debit to creditors, ठीक है, SLC account debit to creditors. यही वाली चीज जब यहां पर रिकॉर्ड होएगी ना, जब यहां पर रिकॉर्ड होएगी, सुनो, सबसे पहले टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, तो यहां पे डेट आ जाएगा, यहां पे हम लोग बस लिख देंगे टू बैलेंस ब्रॉट डाउन।
और बैलेंस के अंदर जितना क्वांटिटी है, जो रेट है, जो अमाउंट है वो आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद रॉ मटेरियल्स परचेज किया, रॉ मटेरियल्स परचेज किया तो एंट्री आ जाएगी SLC account debit to creditors. तो date on which we purchase, यहां पे बस लिख देंगे टू क्रेडिटर्स, ये ऑलरेडी SLC अकाउंट तो है। So this is something like say your passbook और समथिंग, जहां पे सिर्फ टू और बाई की एंट्री ही आ जाती है एक के नीचे, ठीक है। तो all your entries will start to be coming. यहां पे एक और चीज भी आता है, वो तुमको थोड़ी देर के बाद उस चार्ट के थ्रू पता चलेगा, ठीक है। अच्छा, तो जितना भी यूनिट्स परचेज किया, जिस भी रेट के ऊपर खरीदा, अमाउंट, ठीक है। फिर अपने पास दो स्टॉक हो जाएंगे, जैसे पिछले चैप्टर, अ, पिछले लेक्चर के अंदर किया, एक तुम्हारे पास ओपनिंग स्टॉक था और अभी और भी तो खरीदा, ठीक है। अच्छा, अगर कभी जिंदगी के ना डाउट हो, सर ये अमाउंट किधर से आया, refer question number 1 of this chapter. Amount के अंदर क्या क्या इंक्लूड होता है, ये वाला क्वांटिटी सर किधर से आएगा, refer question 1 of that particular chapter. Quantity means quantity available for consumption, that is, uh, all purchases, uh, the quantity purchase less all normal losses, we all have done that before, ठीक है। सो देयरफॉर डिवाइड करके यहां पर क्या मिल जाएगा, रेट मिल जाएगा, ठीक है। चलिए ओपनिंग स्टॉक हो गया, उसके बाद यहां पर परचेजेस हो गया, ठीक है। अभी जरा सोचो, हम लोगों ने रॉ मटेरियल परचेज किया, अपने को अच्छा लगा तो आगे कंज्यूम कर लेंगे कभी ना कभी, अच्छा नहीं लगा तो परचेज रिटर्न्स भी तो होता है। जब परचेज रिटर्न्स होगा तो obviously entry will be reversal by creditors, ठीक है। जितना भी अमाउंट है यहां पर आ जाएगा, ठीक है। अभी ये वाला अकाउंट इन रियलिटी तो ऐसे बनता है, तो फिर यहां पर क्या हो जाएगा, जिस भी दिन पर परचेज रिटर्न्स है यहां पर आ जाएगा by creditors. Obviously goods are going out, no. ऐसे जरा सोचो, this is your warehouse of raw material, this is your warehouse of raw materials, ठीक है। तो माल अंदर आया तो रिसीट साइड, अभी सप्लायर को रिटर्न कर रहे हैं तो it is going out, no, going out मतलब इश्यूज, ठीक है। तो यहां पर आ जाएगा, यहां पर आ जाएगा, यहां पे आ जाएगा। Now my next question is, ये जो रेट है, ये जो रेट है, ये वाला रेट कौन सा रेट होगा? It is the same rate at which you purchase. जिस रेट के ऊपर परचेज किया उसी रेट के ऊपर यू विल रिटर्न, नो, ठीक है। सुनो, तो अभी यहां पर आओ, मैं तुम लोग को अभी दो चीजें वो बता दिया। एंट्री फॉर परचेजेस क्या होती है, SLC account debit to creditors, लिखो। परचेज रिटर्न्स उल्टा, creditors account debit to SLC. अच्छा, रेट मतलब purchase rate, rate at which you have purchased. Purchase returns will obviously be at same rate as purchased. ये जो लास्ट कॉलम है उसके लिए अपने को एक चार्ट करने का है, तो अभी लास्ट कॉलम के बारे में बात नहीं कर रहा हूं, ठीक है, ये लिख दो। तो जिस रेट के ऊपर परचेज किया था उसी रेट के ऊपर तो रिटर्न करोगे ना, ठीक है, काम हो गया। चलो अभी आगे, अभी रॉ मटेरियल तुम लोग प्रिंसिपली क्यों खरीदते हो? सर फैक्ट्री को इशू करेंगे, सर प्रोडक्शन करेंगे, तो चलो ठीक है। जब भी रॉ मटेरियल फैक्ट्री को इशू होगा, फैक्ट्री बोले तो प्रोडक्शन, फैक्ट्री के ना प्रोडक्शन ही होता है ना, so they might write down material issue to production, production मतलब फैक्ट्री, फैक्ट्री मतलब डब्ल्यू आई पी अकाउंट, ठीक है। मैंने कल भी बोला था मेरे ख्याल से, तुम्हारे, अ, डब्ल्यू आई पी अकाउंट के डेबिट साइड पे जरा याद करो, सबसे पहले मटेरियल्स ही तो आता है, वो मटेरियल्स इधर से ही तो आता है। तो रॉ मटेरियल फैक्ट्री को इशू करोगे, जितना रॉ मटेरियल इशू करोगे टू द फैक्ट्री, उसके लिए एंट्री क्या हो जाएगी, W I P account debit to SLC account. Entry क्या हो जाएगी, W I P account debit to SLC. जरा सोचो, मटेरियल के वेयरहाउस से, मटेरियल के वेयरहाउस से गुड्स बाहर जा रहा है कि अंदर आ रहा है? सर बाहर जा रहा है, it is going to the factory no, तो इश्यूज के अंदर आ जाएगा। तो यहाँ पे date on which you issue, यहाँ पे आ जाएगा बाय डब्ल्यू आई पी, यहाँ पे क्या आ जाएगा, बाय डब्ल्यू आई पी। अच्छा, ये वाला जो है जितना यूनिट्स इशू किया वो इधर लिख लो। ये वाला जो रेट है ना will be decided by FIFO LIFO. ये वाला जो रेट है will be decided by FIFO LIFO. Is this understood? This rate will be decided by FIFO LIFO. ये वाला चीज ध्यान में रखना, ठीक है। इनफैक्ट तुम लोगों ने पिछले लेक्चर के अंदर सारा का सारा यही वाला तो काम किया, rate was always decided by FIFO LIFO, no? Okay, so issues के लिए, इश्यूज के लिए your entry is going to be what? Entry will be WIP account debit to SLC. यहाँ पे लिख, लिख लेना रेट, ऊपर ये वाला रेट वर्ड है इसलिए फिर से नहीं लिख रहा हूं। Rate decided by FIFO, LIFO, it could be weighted average method also, I am just writing etcetera. ठीक है, सुन, अभी ना वेयरहाउस ने, रॉ मटेरियल के वेयरहाउस ने फैक्ट्री को माल इशू किया, अगर उनको अच्छा लगा वो लोग कंज्यूम कर लेंगे, द जॉब इज ओवर। अगर अच्छा नहीं लगा then in this particular case, अगर अच्छा नहीं लगा तो ठीक है, in that particular case they will send it back to the warehouse. तो वेयरहाउस के लिए अगर कभी रिटर्न्स आएगा, एक सेकेंड, अभी तक मैंने तीन entries की, परचेजेस, परचेज रिटर्न्स, उसके बाद मैंने इश्यूज की एंट्री की, you issue to the factory. अब मैं इशू रिटर्न्स की एंट्री ले रहा हूं। इशू रिटर्न्स मतलब टू डब्ल्यू आई पी, So therefore to WIP, exactly reversal of this. ये फर्स्ट एंट्री है तुम्हारे नोट्स की, ये सेकंड है, ये थर्ड है, ये फोर्थ है, ठीक है। फैक्ट्री को माल अच्छा नहीं लगा, ठीक है। अभी एक चीज याद रखना, माल अच्छा नहीं लगना का बहुत सारा रीजन हो सकता है। शायद माल खराब था, that could be one of the reasons, या फिर गलत माल चला गया, that could be the other reason, etcetera. For any reason if they will return the raw materials, तो वेयर हाउस जो है वहाँ पे तो माल अंदर ही आ रहा है ना, so therefore in this particular case अभी रॉ मटेरियल वापस आ रहा है टू द वेयर हाउस, तो एंट्री क्या आ जाएगी, SLC account debit to WIP। मतलब ये वाली एंट्री, ये अकाउंट इन रियलिटी जो है ऐसे मेंटेन हो रहा है। तो यहाँ पे हम लोग सिर्फ टू और बाय ही लिख रहे हैं और कुछ नहीं लिख रहे, ठीक है। अच्छा, now the other question is at what rate do you take back. उससे पहले मेरे को जरा बोलो, ये एंट्री रिसीट की है कि इश्यूज की है? रिसीट की है ना, अभी माल जो है वो अंदर आ रहा है तो रिसीट की एंट्री है। अभी रिसीट की एंट्री है, जितना क्वांटिटी फैक्ट्री ने रिटर्न किया वो लिख दो। अब ये रेट किधर से आएगा? This rate will be the same rate at which you issued. जिस रेट के ऊपर तुमने इशू किया था उसी रेट के ऊपर टेक बैक द गुड्स, ठीक है। तो अभी तक चार एंट्रीज की हम लोगों ने, एक बार जरा देख लेना। परचेजेस की entry, SLC account debit to creditors, at what rate? Purchase rate. उसके बाद परचेज रिटर्न्स, परचेज रिटर्न्स जो है in this case creditors to SLC, at what rate you return, at the same rate you had purchased. Material क्यों खरीदते हो? फैक्ट्री को इशू करने के लिए, तो इशू कर दो, WIP account debit to SLC account, ठीक है। उसका रेट कैसे डिसाइड होगा? फीफो लीफो से, ठीक है। अभी इसके बाद जो अभी हम लोगों ने फोर्थ एंट्री की, जो अभी अभी फोर्थ एंट्री की, ये इशू रिटर्न्स की एंट्री है, तो इशू रिटर्न्स की एंट्री क्या हो जाएगी? SLC टू WIP। तो यहाँ पे SLC account debit to WIP, ठीक है। और इसका रेट कैसे डिसाइड होता है? जिस रेट के ऊपर आपने फैक्ट्री को इशू किया था उस रेट के ऊपर आप वापस ले लो। So therefore decided by, decided by, नहीं नहीं नहीं, यहाँ पे डिसाइडेड बाय मत लिखो, यहाँ पे बस लिखना at same rate as issued, at same rate as issued, ठीक है। सुनो अभी ध्यान से सुनना, मैंने तुम लोग को चार बेसिक एंट्रीज बोल दी, ठीक है। मैंने तुम लोग को चार बेसिक एंट्रीज बोल दी। अब सुनो जरा ध्यान से सुनना ये वाला चीज। एसएलसी अकाउंट के अंदर ये चारों ट्रांजैक्शन आते रहेंगे, आते रहेंगे, आते रहेंगे, ठीक है। अभी एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज, all your accounts are always maintained by your accounts department. आप लोग अकाउंट्स डिपार्टमेंट को फाइनेंस डिपार्टमेंट भी बोल सकते हो, ठीक है, that choice is yours, ठीक है। So therefore this is maintained by your finance department, ठीक है।
नाउ <clears throat> ध्यान से सुनना मैं क्या बोलने वाला हूं। इन दिस केस नो, हर एक कंपनी के अंदर there is a system of physical stock taking. Physical stock taking का मतलब क्या होता है कि we will count the stock के कितना है। एक चीज जरा याद रखना, ये अकाउंट का एक रूल मैंने पिछले लेक्चर के अंदर बोला भी था, हर ट्रांजैक्शन के बाद तुमको बैलेंस लिखना है। तो जरा सोचो किसी भी दिन पर अगर तुम लोग को बैलेंस चाहिए तो यहां से मिल जाना चाहिए, ठीक है। But this, this account is maintained by which department? Finance department, ठीक है। कोई एक दिन, कोई एक दिन आ, हम लोगों ने क्या किया, हमको लगा कि अपने को ना ये वाला जो रॉ मटेरियल है अपने को इसको काउंट करके देखना चाहिए। वी वांटेड टू नो हमारे पास कितना स्टॉक है, ठीक है। वी वांटेड टू नो हमारे पास कितना स्टॉक है। अभी सपोज मैं कंपनी का सीईओ था, ठीक है, मेरे को जानने का था अपने पास इस रॉ मटेरियल का कितना स्टॉक है, जस्ट लाइक दैट। या फिर से I was a purchase manager, I wanted to know कि कितना स्टॉक है, ताकि अगर स्टॉक कम है I can order new stock. तो सपोज मैं परचेज मैनेजर था, मैंने ना फाइनेंस डिपार्टमेंट के मैनेजर को फोन किया, मैंने बोला ये अकाउंट देखकर मेरे को जरा बताना, देखो इस रॉ मटेरियल के लिए कोई भी मूवमेंट होगा यहां पर दिखाई देता है ना तुमको, यहां पे रिकॉर्ड होता है ना, ओपनिंग स्टॉक, उसके बाद purchases, purchase returns, issues, issues return, सब कुछ रिकॉर्ड होता है। तो if everything is okay this account should always show the correct stock, ठीक है। तो मैं परचेज मैनेजर, मैंने फाइनेंस टीम को फोन किया, मैंने बोला ये वाला अकाउंट देख के मेरे को बत-, आ, बोलो ना कि कितने यूनिट्स का स्टॉक है। उन लोगों ने ये वाला अकाउंट देखा और ये वाला कॉलम देखा, बैलेंस 200 यूनिट्स का था। तो मैं परचेज मैनेजर या फिर मैं सीईओ ऑफ द कंपनी, आपको जो भी बोलने का है, SLC अकाउंट के हिसाब से 200 यूनिट्स का स्टॉक था। This stock is popularly called as book stock. This stock is called as book stock, something that is available from your books of accounts. ठीक है। सेकंड, अभी ध्यान से जरा सुनना, मैं परचेज मैनेजर या फिर मैं सीईओ, तो मैंने ना एक स्टॉक चेकर को बुलाया। स्टॉक चेकर कौन होता है? स्टॉक चेकर वो वाला बंदा होता है who will physically go and count the stock in the warehouse. ठीक है, ये वाले स्टॉक चेकर को मैंने बोला भाई पता लगा कि अपने पास स्टॉक कितना है। ये बंदा वेयरहाउस के अंदर जाएगा, वेयरहाउस के अंदर stock is assumed to be kept on racks like this. ठीक है, सपोज ये वाला रैक उस रॉ मटेरियल का था जिसका इसको काउंटिंग करने का था। हर रैक के बाजू में ना एक कार्ड टंगा होता है, that is called as bin card, that is called as bin card. Bin card का बड़ा वर्जन मैं अब तुमको दिखा रहा हूं। बिन कार्ड जो होता है कुछ ऐसे होगा, बिन कार्ड से फॉर रॉ मटेरियल एक्स, ठीक है। एक यहाँ पे डेट का कॉलम होगा, एक यहाँ पे रिसीट्स का कॉलम होगा, एक इश्यूज का कॉलम होगा, एक उसके बाद सिग्नेचर का कॉलम होगा। और receipts and issues will only be in quantity, not rate, not amount, सिर्फ क्वांटिटी रिकॉर्ड होगा, ठीक है। वर्कर लोगों को, हर एक वर्कर को बोला जाता है कुछ भी गुड्स रैक के ऊपर रखोगे तो रिसीट के अंदर डाल देना, कुछ भी गुड्स यहाँ से उठाओगे तो इश्यूज के अंदर डाल देना, डेट लिख देना, साइन कर सकते हो तो कर देना, वरना अंगूठा मार देना, ठीक है। तो जरा सोचो, कोई भी ट्रांजैक्शन अगर होएगा तो उसका ये वाला चीज भी तो बनेगा, तो कोई भी ट्रांजैक्शन होता रहेगा, BIN CARDS भी तो फिलअप होता रहेगा। जब भी गुड्स रखा रिसीट्स, जब भी गुड्स यहाँ से निकाला तो issues, blah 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 blah. तो ये जो स्टॉक चेकर है ना, इस रैक के पास आया, उसने बिन कार्ड निकाला, ठीक है। बिन कार्ड का रिसीट और इश्यूज का टोटल मार के उसको सब्ट्रैक्ट किया। जब सब्ट्रैक्ट करेगा तो तेरे को बैलेंस पता चल जाएगा कि स्टॉक कितना है। स्टॉक निकला 180। कोई बोलता है sir in this particular case उसका स्टॉक 200, इसका स्टॉक 180, ओके, ये सेम रॉ मटेरियल ही है, लेकिन अलग-अलग जगह से तुमको अलग-अलग चीजें तो मिल सकती हैं, okay. So therefore in this particular case bin card के हिसाब से, बिन कार्ड के हिसाब से जो स्टॉक था वो कितना था, 180। उसके बाद ये जो अपना स्टॉक चेकर था ना, ये जो अपना स्टॉक चेकर था, उसने क्या करना स्टार्ट किया, उसने ना यहाँ पर जो गुड्स पड़ा हुआ था ना इस रैक के ऊपर, उसको काउंट करना स्टार्ट किया। जब उसने काउंट करना स्टॉक, अ, स्टार्ट किया, जब उसकी काउंटिंग खत्म हुई, पता चला स्टॉक इज 190। वो बोलते हैं सर ये तो अजीब बात है, this particular stock is physical stock, this particular stock is physical. एक ही टाइम पे एक ही रॉ मटेरियल का तीन अलग-अलग जगह से तीन अलग-अलग फिगर्स आया। शायद अगर दुनिया परफेक्ट होती, सब लोग अपना काम सॉलिड करते, कोई चोरियाँ वोरियाँ नहीं होती, तो ये तीनों फिगर सेम होता, लेकिन दुनिया परफेक्ट नहीं है, ओके। तो in this particular case this is physical stock, ठीक है। तुम्हारे अकाउंट्स के हिसाब से स्टॉक कितना था, 200, बिन कार्ड के हिसाब से कितना है, 180, फिजिकल स्टॉक कितना है, 190। अभी सोचो जरा, if out of these three figures you have to trust one figure the maximum, मेरे को बोलो that should be which particular figure. तीनों के अंदर से एक figure, if I ask you, you tell me out of the three figures which figure do you think is most reliable. मेरे को जरा बोलो which figure do you think is most reliable. I think so it is always this particular thing. Therefore physical stock is also called as actual stock, ठीक है। अभी काउंटिंग के अंदर कैसे गलती करेगा, I can tell you this figure is least reliable. कोई बोलता है सर क्यों, BIN cards are maintained by workers. अभी वर्कर्स लोग के ऊपर तुम लोग कितना भरोसा कर सकते हो। तो एक चीज जरा याद रखना, at the end of every period management worker लोगों को बोलता है कि BIN CARDS के ऊपर हर एक ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड हुआ हुआ है, हम लोग इसको प्रिजर्व करेगा, फ्यूचर के अंदर कुछ भी पंगा हुआ we will refer back to this, okay, और अपने को पता चल जाएगा किस वर्कर ने कितनी गलती की है, फिर हम लोग उसको बोथ मारेगा। ये वाला सेंटेंस बोलने के लिए है। एक बार BIN CARDS हम लोग रैक के अंदर से निकाल लेते हैं, हम लोग उसको फाड़ के कचरे के डब्बे के अंदर फेंक देते हैं। ये चीज वर्कर्स को नहीं बनाते, ये, ये चीजें वर्कर्स को नहीं बताते, but in reality BIN CARDS have got no use except to scare the workers. <coughs> भाई चोरी मत करना, अगर पकड़ा जाएगा तो तेरे को बहुत पिटाई होगी तेरी, ओके। तो अब जरा सोचो, दिस इज बुक स्टॉक, ये वाला स्टॉक तो कुछ भी नहीं है, ठीक है, निकाल दिया। दिस इज एक्चुअल स्टॉक। तो in this particular case 200 units was your book stock. तुम्हारी बुक्स ऑफ अकाउंट्स के हिसाब से तो 200 यूनिट का स्टॉक था, लेकिन रियलिटी के अंदर कितना है 190, दिस इज एक्चुअल स्टॉक। तो अभी फिर क्या करूं, देखो 200 गलत फिगर है, मैं उसको काट के तो 190 कर नहीं सकता, तो तू एक काम जरा कर, 10 यूनिट्स का तू इश्यू का एंट्री पास कर ले, 10 यूनिट्स का तू इश्यू का entry, this is a entry for stock shortage, this is a entry for stock shortage, ठीक है। तो stock shortage जब भी जिस दिन भी पता चले उस दिन ऐसा सोचना 10 यूनिट इशू कर दिए। एक बार अगर मैं 10 यूनिट इशू का एंट्री पास कर लेगा, this figure will become 190 क्योंकि 10 units will get remove. No, now there are two questions. First, sir ये 10 यूनिट्स का रेट कहां से डिसाइड होगा, ये 10 यूनिट्स का रेट कहां से आएगा? So rate will be decided by your method, FIFO, LIFO, etcetera. Rate will be decided जिस दिन 10 यूनिट्स इशू किए उस दिन ऐसा सोच लेना, सॉरी जिस दिन 10 यूनिट्स के stock shortage का पता चला उस दिन ऐसा सोच लेना कि 10 यूनिट्स इशू कर दिए। अगर इशू कर दिए इन दैट पर्टिकुलर केस तो रेट कैसे डिसाइड होता है, इशू का जो रेट है वो कैसे डिसाइड होता है, it is decided by FIFO LIFO. So therefore यहां पे also rate is decided by FIFO LIFO only, ठीक है। एक मिनट, इससे पहले मैं 4 entries कर चुका हूं, purchases, purchase returns, issues, issue returns. तुमको entries तो मालूम है। Purchase returns at the same rate as we purchase, उसके बाद decided by FIFO LIFO at the same rate as issued, ठीक है। अभी उसके बाद stock shortage, जिस दिन stock shortage का पता चला, जितने यूनिट्स का पता चला, ऐसे सोच लेना कि उतने यूनिट्स इशू कर दिए। अगर इशू करती है तो rate will be decided by FIFO LIFO. तो यहां पे लिख लेना decided by FIFO LIFO. It could be your weighted average method also, okay. अच्छा, अभी एंट्री क्या होगी, अभी एंट्री इज इंपॉर्टेंट। देखो एंट्री के अंदर what you all can do, you can debit abnormal loss account, और सम पीपल से एबनॉर्मल लॉस अकाउंट के बदले में डायरेक्टली इसको लॉस ही रिकॉग्नाइज कर लेंगे। शायद 10 यूनिट्स चोरी हो गए थे, शायद 10 यूनिट्स गुम हो गए थे, ठीक है, एसेट्रा एसेट्रा। फैक्ट्रीज के अंदर यार ये सब कुछ तो चलता रहता है, इट्स नथिंग सो ग्रेट और समथिंग, ठीक है, दीज थिंग्स हैपन। या फिर को बोलते हैं नहीं सर मैं तो इन्वेस्टिगेशन करके रहेगा सर, ओके, कि 10 यूनिट किधर चले गए। तो फिर आप एक काम जरा कर लो, You take it to suspense account, ठीक है, टू SLC अकाउंट, ठीक है। अभी को बोलते सर सस्पेंस अकाउंट बंद कैसे होएगा? चलो ठीक है, सस्पेंस हम लोगों ने एक कमेटी बिठाई, पता करो 10 यूनिट किधर चले गए। ओके, 10 यूनिट जो थे इन ऑल शायद 200 रुपए के भी नहीं थे, उसके लिए मैंने इन्वेस्टिगेटर को 2 लाख रुपया दिया बिकॉज ऑफ प्रिंसिपल्स। कोई चोरी करेगा मैं उसको पकड़ पकड़ के बहुत मारेगा, वो ईगो था अपना। ओके, तो एक दिन चोर पकड़ा गया, ठीक है, चोर जो था उसका नाम था कालू, एक वर्कर था वो, ठीक है। सो जिस दिन चोर पकड़ा गया उस दिन तुम एंट्री पास करेगा क्या, Kalu account debit to suspense account, क्योंकि चोर पकड़ा गया, चोर का नाम वो कालू था, अभी ये वाला पैसा अपने को चोर से लेने का है। तो जैसे चोर वर्कर था, मैंने बोला हाँ, तो अभी अगर उससे पैसा वसूल कर लोगे तो एंट्री आ जाएगी cash bank account debit to Kalu account. Okay, अगर उसने पैसा नहीं दिया, भाग गया बंदा, then in that particular case entry आ जाएगी bad debts account debit to Kalu account and hence suspense account will eventually get closed. ठीक है, चलो तो अभी तक मैंने 5 entries की, 5 entries मतलब purchases, purchase returns, issues, issue returns and lastly in this particular case तुम्हारा stock shortages. ठीक है, अभी उसके बाद लास्ट थिंग, जरा यहां पे सोचना एक बार, अगर सपोज फिजिकल स्टॉक 205 था तो ठीक है, तो यहां पे 5 यूनिट का एबनॉर्मल गेन आ जाएगा, ठीक है, 5 यूनिट का स्टॉक सरप्लस आ जाएगा, there will be extra stock. ठीक है, तो इन दैट पर्टिकुलर केस अब जरा सोचो, ओरिजिनली मेरे ख्याल से ये वाला फिगर मैंने 200 बोला था, ठीक है, ओरिजिनली, ओरिजिनली तो ये वाला चीज 200 बोला था, लेकिन जब फिजिकल इंस्पेक्शन किया तो पता चला एक्चुअल स्टॉक कितना है 205। तो अभी 200 को काट के तो 205 कर नहीं सकता, तो क्या करना पड़ेगा, रिसीट के अंदर 5 यूनिट का एंट्री पास करो, और क्या ये एंट्री क्या होगा, एग्जैक्टली रिवर्सल जो स्टॉक शॉर्टेज का था, तो यहां पे एंट्री क्या आ जाएगा, SLC account debit to abnormal gain costing PNL और उसके बाद सस्पेंस अकाउंट। ठीक है, this will be nothing but in this case your entry. And in this case यहां पर जो रेट है उससे पहले एक चीज, कोई ऐसा पूछ सकते हैं सर आप गलत सिखाते हो क्या कभी कभी, मैं पूछता हूं क्यों सर, अभी तो अपने को 5 यूनिट एक्स्ट्रा मिले ना सर, तो सस्पेंस अकाउंट क्यों, अभी इन्वेस्टिगेशन क्यों करने का। ओके, अभी एक चीज जरा याद रखना, हर कंपनी के अंदर ना स्टॉक शॉर्टेज होना फिर भी बहुत अजीब बात नहीं है, चोरियां होती हैं, माल गुम हो जाता है, डिस्ट्रॉय होता है, ऐसे तरह, लेकिन एक्स्ट्रा यूनिट्स होना is actually more suspicious. So actually more companies do investigation whenever they find extra stock. शायद कुछ और चल रहा हो अपने पीठ पीछे जो अपने को आज तक पता नहीं चला, it could be that particular thing also. ठीक है, So in this particular case यहां पर भी सस्पेंस अकाउंट आता है। Last thing that remains, sir इसका रेट कैसे डिसाइड होगा? इसके लिए दुनिया के अंदर कोई रूल नहीं है। जो भी आपको एक्स्ट्रा यूनिट्स मिले, अगर उनका कॉस्ट आपको मिल सकता है तो कॉस्ट के ऊपर रिकॉर्ड कर देना, कॉस्ट नहीं मिल सकता तो एस्टिमेट करके लिख दो कॉस्ट और एस्टिमेटेड कॉस्ट। अभी estimated cost you have to just try to estimate only यार। अगर जितना भी near by figure you can be getting, यार ये पांच यूनिट्स एक्स्ट्रा मिले, इनका कॉस्ट कितना होगा, you record that particular figure, ठीक है। ये सिक्स्थ एंट्री भी रिकॉर्ड कर लो तुम लोग, ये सिक्स्थ एंट्री भी रिकॉर्ड कर लो। ये कालू वाला नहीं रिकॉर्ड करना प्लीज, और एग्जाम के ना कोई कालू वालू टर्म नहीं यूज करने का, ठीक है। चलो ये वाला जो तुम्हारा काम था, this is all together done. अभी ना ध्यान से सुनना, मैं इसके बाद तुम लोगों को क्या बोलने वाले। ये जो वाउचर वाला कॉलम है ना, ये क्या है, ये मैं तुमको ना इस चीज के थ्रू बोल सकता हूं, ठीक है। अभी ये चार्ट जो है तुम्हारे फर्स्ट पेज पे है ऑफ योर बुक, ठीक है, इस चैप्टर के फर्स्ट पेज पर है, ठीक है। सुनो अभी ध्यान ध्यान से सुनना, दिस इज हर एक कंपनी के अंदर इंटरनली एक सिस्टम क्या होता है कि गुड्स कैसे परचेज किया जाए, ठीक है। अभी इसके लिए तुमको कुछ मेरे को चीजें वो सिखाना चाहिए जो शायद अगर ऑडिट करते तो तुम लोग को परफेक्टली वो मालूम ही रहता, but I am assuming that your audit hasn't been done at all, we are trying to be doing this, ठीक है। ये वाला सिस्टम कैसे काम करता है, अच्छा सुनो, अभी इसके लिए तुमको कई चीजें समझनी चाहिए। देखो ध्यान से सुनना, whatever I will be saying. हर एक कंपनी के अंदर दिन के बहुत सारे ट्रांजैक्शंस होते रहते हैं। एग्जाम्पल, अगर रॉ मटेरियल का कोई भी ट्रांजैक्शन हुआ फाइनेंस टीम, फाइनेंस टीम मतलब अकाउंट्स डिपार्टमेंट, ठीक है, उनको कैसे पता चलेगा कोई ट्रांजैक्शन हो रहा है कि नहीं? इसलिए हर एक कंपनी के अंदर there is a system of vouchers that is created. Voucher is a physical evidence कि कुछ ट्रांजैक्शन हुआ है। एग्जाम्पल, जब आप दुकान से माल खरीदते हो आपको रिसर्ट, आपको एक रिसीट मिलता है। Receipt is nothing but a voucher. Okay, तो हर कंपनी के अंदर वाउचर्स का सिस्टम कैसे होता है, I am trying to tell you that, ठीक है। अभी ध्यान से सुनना, whatever I will be saying as such. देखो अभी मैं क्या कर रहा हूं, यहां पे एक प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है। प्रोडक्शन डिपार्टमेंट मतलब फैक्ट्री, फैक्ट्री मतलब kind of your processes that you have done. Example के तौर पे ये तुम्हारा प्रोसेस वन है, ठीक है। प्रोडक्शन डिपार्टमेंट मतलब this is your P one department. एक और डिपार्टमेंट भी है, से पी टू डिपार्टमेंट, ठीक है। मैं ये सारा का सारा जो चार्ट बनाया है basically in reference to P one department बनाया है, ठीक है। पी टू डिपार्टमेंट का एक लूज मेंशन आ जाएगा। So P one department is something like your W I P one, process one. P two is something like your process two, ठीक है। अब जरा सोचो, मैं तुमको इस चार्ट के अंदर ये बताने वाला हूं कि ये जो तुम लोगों ने entries की ना, इसके अंदर vouchers क्या-क्या क्रिएट होते हैं, ठीक है, और ये वाले vouchers इन रियलिटी किधर किधर जाते हैं। I am trying to tell you that particular thing, ठीक है। सुनो, चलो सुनो, मैं ये वाला व्यू अडॉप्ट करता हूं, it be easier for me also to try to explain everything, ठीक है। सुनो, अभी एज I was saying, her company के अंदर एक vouchers का सिस्टम होता है। Voucher is a documentary evidence कि कुछ ट्रांजैक्शन हुआ। ये तुम्हारा प्रोसेस वन था, ये तुम्हारा प्रोसेस टू था, ठीक है। One was process one, one was process two, ठीक है। अभी बराबर से सुनना, देखो प्रोडक्शन होता जा रहा है। जब प्रोडक्शन होता जा रहा है तो बेटा फैक्ट्रीज को मटेरियल भी तो चाहिए, लेकिन मटेरियल किधर पड़ा हुआ है? मटेरियल पड़ा हुआ है वेयरहाउस के अंदर, ठीक है। तो जो प्रोसेस वन का, जो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट का जो मैनेजर होता है ना, we usually call them as him as a production manager, ठीक है। ये वाला जो मैनेजर है उसको स्टोर्स डिपार्टमेंट को बोलने का है कि भाई हमको माल भेज, लेकिन क्या है, ये अपना घर नहीं है, हर एक चीज जो होएगा उसका एक एविडेंस क्रिएट होना चाहिए, ठीक है, ताकि अगर कल को कुछ भी पंगा हुआ तो we have something as a proof, ठीक है। तो जो तुम्हारा प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है वो तुम्हारे स्टोर्स डिपार्टमेंट के मैनेजर को एक वाउचर बना के देगा। That voucher is called as raw material requisition form. That is called as raw material requisition. Requisition मतलब रिक्वेस्ट होता है। तो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट उस पेपर के अंदर लिखता है कि मेरे को क्या-क्या मटेरियल चाहिए, ठीक है, कितना कितना क्वांटिटी चाहिए। याद रखना ये कोई ट्रांजैक्शन नहीं है, ये बस एक रिक्वेस्ट है। ये वाउचर का दो कॉपीज जनरेट होएगा। कितना कॉपीज जनरेट होगा? टू। तुम्हारे चार्ट के ना प्रिंटेड है। टू किधर? एक इस डिपार्टमेंट के पास रहेगा एज अ प्रूफ कि मैंने बोला था, और एक जो है इस डिपार्टमेंट को जाएगा ताकि they can issue the materials, ठीक है। तो अभी तक कोई ट्रांजैक्शन नहीं हुआ, अब ट्रांजैक्शन होने वाला है। तो रिक्वेस्ट आ गया किसके पास? स्टोर्स डिपार्टमेंट के पास। अज्यूमिंग उनके पास मटेरियल है, अज्यूमिंग उनके पास मटेरियल है, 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 तो वो लोग फिर मटेरियल इशू कर देंगे। जब मटेरियल इशू करेंगे, ये फर्स्ट टाइम है कि ट्रांजैक्शन हो रहा है, गुड्स का मूवमेंट स्टार्ट होने वाला है। तो जब यहाँ पे वो लोग मटेरियल इशू करेंगे, उसके साथ एक वाउचर क्रिएट करेंगे। वो वाउचर का नाम होता है रॉ मटेरियल इशू फॉर्म। उसके तीन कॉपीज जनरेट होंगे, तीन कॉपीज, एक स्टोर्स डिपार्टमेंट ने, क्योंकि उसी ने तो ये वाला वाउचर वो बनाया है, तो वो लोग एक कॉपी अपने पास रखेंगे, एक प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के पास जाएगा, ओके, मटेरियल के साथ, और तीसरा जो है फाइनेंस टीम के पास चला जाएगा। जैसे ही फाइनेंस टीम को, जैसे ही फाइनेंस टीम को ये वाला वाउचर मिलेगा ना, उनको समझ में आ जाएगा कि raw material has moved from the warehouse to the factory. तो वो लोग इस वक्त ये वाला एंट्री पास कर लेंगे, इश्यूज वाला, ठीक है। तो यहाँ पर देखो मैंने क्या लिख के रखा हुआ है, इश्यूज का वाउचर क्या होता है, रॉ मटेरियल इशू फॉर्म, ठीक है। तो तुमको ये वाले वाउचर्स का ना नाम मालूम होना चाहिए, वो लोग शायद कभी थियरी के अंदर पूछ ले। तुम्हारे मॉड्यूल के अंदर इस प्रोसीजर के बारे में बहुत ज्यादा साइट्स हैं, I have tried to concise everything in this particular chart, so pay attention please, ठीक है। अब जरा सोचो कि प्रोडक्शन डिपार्टमेंट ने रिक्वेस्ट किया, ठीक है, स्टोर्स डिपार्टमेंट को आरएम रिक्विजिशन फॉर्म जनरेट किया। जब भी तुम लोग ऑडिट अपना लाइफ के अंदर स्टार्ट करोगे ना, मतलब जो तुम्हारा आर्टिकलशिप है, तुमको ये वाले वाउचर दिखाई भी देंगे वैसे, ठीक है। स्टोर्स डिपार्टमेंट के पास ये वाला चीज था, स्टोर्स डिपार्टमेंट के पास ये वाला मटेरियल था, तो उसने इशू कर दिया। जब इशू किया, आरएम इशू फॉर्म आएगा तीन कॉपीज के अंदर, you all know where three copies will go, एक इधर एक इधर, and third will go to the accounts department, ठीक है। अकाउंट्स डिपार्टमेंट ये वाला एंट्री पास कर देगा, ठीक है। अभी हम लोग आगे चल रहे हैं, अभी आगे और क्या होगा, जरा सोचो, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को माल अच्छा लगा तो यूज करते रहेंगे, स्टोरी खत्म। लेकिन अगर अच्छा नहीं लगा तो रिटर्न कर दो। जब रिटर्न करेंगे एक फॉर्म जनरेट होगा, एक वाउचर जनरेट होगा called as RM return memo, जहां पे लिखा जाएगा कितना को इतना क्वांटिटी रिटर्न हो रहा है, क्यों रिटर्न हो रहा है, वो वाला रीजन भी लिखा होता है। ये वाला फॉर्म जो है तीन कॉपीज के अंदर जनरेट होगा, तुमको समझ में आ गया रहेगा, एक इधर, उसके बाद एक इधर, और तीसरा जो है वो स्टोर, सॉरी वो फाइनेंस डिपार्टमेंट के पास चला जाएगा ताकि फाइनेंस ये वाला एंट्री पास कर ले। तो इशू रिटर्न्स का जो वाउचर होता है वो क्या होता है, आरएम रिटर्न मेमो। याद रखना, finance team is not authorised to pass any entry till the time they get the voucher for it. जब वाउचर मिलता है तभी उनको पता चलता है कि कुछ एंट्री हुआ है, तो सपने के अंदर ट्रांजैक्शंस पास नहीं होते हैं, ठीक है। चलो ये वाला काम भी हो गया। तो अभी तक तुमको तीन वाउचर्स मैंने बता दिए, RM requisition form, RM issue form, RM return memo, ठीक है। अभी एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन जरा सोचो कि ना फैक्ट्री ने, फैक्ट्री मतलब प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, ओके, उन लोगों ने बोला हमको ये वाला माल चाहिए, आरएम रिक्विजिशन फॉर्म जनरेट किया, स्टोर्स डिपार्टमेंट के पास माल था, उन लोगों ने इशू कर दिया, लेकिन प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को अच्छा नहीं लगा, लेकिन इनको अच्छा नहीं लगा, लेकिन कोई और फैक्ट्री था, कोई और प्रोडक्शन डिपार्टमेंट था जिनको चलेगा। एग्जाम्पल, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट ने बटन्स मांगा था, ठीक है, बिग बिग बटन्स, लेकिन स्टोर्स डिपार्टमेंट ने छोटा छोटा बटन्स उनको दे दिया। So this material is not suitable for them, but it is not suitable for them, it is suitable for some other department, ठीक है, for some other another production, आप लोग उसको प्रोसेस टू बोल सकते हो। तो अभी ना दो सिस्टम्स होते हैं, दोनों में से कुछ भी फॉलो कर लो। First system is better but slower, second system is not that good but quicker. Okay, क्या कर सकते हो, ये जो बटन्स हैं ये आप लोग रिटर्न कर दो टू स्टोर्स डिपार्टमेंट। जब ये रिटर्न होएगा आरएम रिटर्न मेमो आ जाएगा, फिर स्टोर्स डिपार्टमेंट दूसरे वाले डिपार्टमेंट को इशू कर देगा। जब दूसरे वाले डिपार्टमेंट को इशू करेगा तो फिर से रॉ मटेरियल इशू फॉर्म वो जनरेट होगा। So everything will be taken care of, ठीक है। अगर ऐसा नहीं करना और अगर बहुत जल्दी है तो, अगर बहुत जल्दी है तो फिर एक और ऑप्शन होता है, टेल दिस पर्टिकुलर डिपार्टमेंट, ये जो पहला वाला डिपार्टमेंट है, to directly transfer the materials to the other department, ठीक है। अगर ऐसा होगा तो एक वाउचर जनरेट होगा, RM transfer form, RM transfer form दो कॉपीज के अंदर जनरेट होगा, एक इधर एक इधर। जरा सोचो, when material will be transferred from P1 to P2, I know stores department is not involve, लेकिन फिर भी इस ट्रांजैक्शन का एंट्री तो होगा। ऑब्वियसली एंट्री क्या होगा, P2 account debit to P1, entry तो होगा ना। ओके, माल P1 से निकला और P2 को जा रहे, सो एंट्री will be P2 to P1। लेकिन जरा सोचो, ये वाला जो फॉर्म है ना, इसका कितना कॉपीज बनता है, दो, एक इधर रहेगा एक इधर रहेगा, तो फिर फाइनेंस डिपार्टमेंट को पता ही नहीं चलेगा कि ये वाला एंट्री पास करने का है। तो फिर फाइनेंस डिपार्टमेंट क्या करता है, आफ्टर सम फिक्स्ड इंटरवल से 15 दिन या फिर एक महीना, they will collect all these particular vouchers, okay, and then in that particular case these guys will pass the collective entry. तो यहां पर भी एंट्री सिस्टम के अंदर पास हो जाता है, लेकिन थोड़ा सा टाइम लगता है, ठीक है। तो मैंने तुमको अभी तक इश्यूज बता दिया, मैंने तुमको इश्यूज बता दिया। अभी RM transfer form does not affect your SLC account at all. याद रखना, SLC अकाउंट, अपनी एंट्री क्या होगी, अगर एक डिपार्टमेंट ने दूसरे डिपार्टमेंट को गुड्स ट्रांसफर कर दिया तो अपनी एंट्री क्या होगी, P2 account debit to P1। तो उससे SLC अकाउंट को कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन एंट्री तो होता है ना कुछ ना कुछ, SLC अकाउंट को फर्क नहीं पड़ता, एंट्री तो होगा। तो वो एंट्री के लिए वाउचर क्या जनरेट होता है, आरएम ट्रांसफर फॉर्म, ठीक है। सुन, तो अभी तक एक छोटा सा recap that I am trying to be doing, ठीक है, ध्यान से सुनना एक सेकेंड, आ, ठीक है, अभी बराबर से सुनना, एक बार ये रब कर दूं फटाफट, मैं सब कुछ यहां पे वो बोल दूंगा। I am trying to explain you what is the system of vouchers that is there, ठीक है। कोई एक फैक्ट्री था, उसको माल चाहिए, जो भी माल चाहिए एक रिक्वेस्ट दो in form of RM issue form, ठीक है। ये टू कॉपीज के अंदर वो जनरेट होगा, one over here, one over here. Stores department के पास माल पड़ा हुआ था, अगर माल पड़ा हुआ था तो आप इशू कर दो आरएम इशू फॉर्म, ठीक है। 3 copies, 1 here, 1 here, 1 to the accounts department. Accounts department issues का एंट्री पास कर लेगा। माल अच्छा लगा तो यूज कर लो, नहीं अच्छा लगा तो रिटर्न कर देना। रिटर्न करोगे तो आरएम रिटर्न मेमो, 3 copies, 1 over here, 1 over here, third to the accounts department. वो लोग यहाँ पे वो इशू रिटर्न्स का एंट्री पास कर लेगा। तुमको माल अच्छा नहीं लगा, किसी और को अच्छा लग गया, तो तुम्हारे पास दो ऑप्शन है, return and they will reissue, ठीक है। This is a better system, all vouchers will all, uh, get adjusted in a proper way. सबसे पहले रिटर्न होएगा तो आरएम रिटर्न मेमो आएगा, फिर से इशू होएगा तो यहां पर, uh, क्या बोलते हैं, आरएम इशू फॉर्म भी आई जाएगा। लेकिन अगर बहुत जल्दी है, आरएम ट्रांसफर फॉर्म इशू करो, okay, and do the things. लेकिन इसका पंगा क्या है, ये दो कॉपीज के अंदर ही जनरेट होता है, एक इधर एक इधर। तो आफ्टर सम फिक्स्ड इंटरवल्स जो तुम्हारे स्टोर्स डिपार्टमेंट, सॉरी जो तुम्हारा अकाउंट्स टीम है, they will collect the forms from this department, मतलब this department and this particular department, they will match it and then they will pass a collective entry. तो यहां पर भी एंट्री पास हो जाती है, लेकिन थोड़ा सा टाइम लग जाता है, ठीक है। चलो ये वाला चीज हो गया, ठीक है। अभी इसके बाद आगे क्या, बराबर से सुनना, इसके बाद आगे क्या, जरा सोचो। स्टोर्स डिपार्टमेंट का माल फैक्ट्री को जाता जा रहा है, तो स्टोर्स डिपार्टमेंट का जो स्टॉक है वो कम होता जा रहा है, ठीक है। One fine day it will touch reorder level also. When it will touch reorder level, time for stores department to purchase. लेकिन stores department does not purchase, purchases are done by purchase manager. तो स्टोर्स डिपार्टमेंट परचेज डिपार्टमेंट को एक वाउचर देगा, परचेज रिक्विजिशन फॉर्म। ये जो परचेज रिक्विजिशन फॉर्म है ना, ये तीन कॉपीज के अंदर जनरेट होता है, तीन कॉपीज के अंदर जनरेट होगा। कौन सा तीन कॉपीज? एक इधर रहेगा, एक इधर रहेगा और थर्ड अकाउंट्स टीम के पास चला जाएगा। ये वाला चीज बस याद रखना, ओके। इसका रेफरेंस मैं तीन मिनट के बाद फिर से देगा, याद रखना। अभी तक ये कोई परचेजेस हो नहीं रहा, it is just a request by the stores department to the purchase department कि भाई माल खरीदने का है। It is requisition form, requisition मतलब रिक्वेस्ट होता है, ठीक है। आगे परचेज डिपार्टमेंट के पास रिक्वेस्ट आ गई कि माल खरीदने का है। वो लोग सप्लायर लोगों का लिस्ट निकालेगा, यूजुअली अप्रूव्ड सप्लायर्स होते हैं कि इन्हीं लोगों से माल खरीद सकते हैं। उन लोगों को लेटर्स लिखेंगे कि अपने को ये वाला माल चाहिए। Suppliers will reply back with the quotation. हम लोगों ने देखा which supplier is the best in terms of the quality, prices, discounts, etcetera etcetera. Okay, एक सप्लायर के साथ अपना डील स्ट्रक हो गया, हम लोगों ने उसको ऑर्डर प्लेस कर दिया, ठीक है। सप्लायर बोलता है एक महीने के बाद we will deliver you the stock, जो तुम्हारा लीड टाइम होता है। एक महीना बीत गया, आज सप्लायर ने अपना माल भेजा, ठीक है। जब सप्लायर का ट्रक आएगा ना, बड़ी-बड़ी कंपनीज के अंदर एक डिपार्टमेंट होता है called as GR department, goods receiving department. जो ट्रक आएगा जिसके अंदर माल वगैरह होएगा, वो सप्लायर ने जो भेजा है, ओके, वहां का जो ट्रक ड्राइवर होएगा वो आके ना जीआर डिपार्टमेंट की मैनेजर से मिलेगा और उसको बोलेगा मैं माल लेके आया है। तो उसको बोलेगा मैं माल लेकर वो, अ, आया है, आप लोग माल उतरवा लो अपने डिपार्टमेंट के अंदर। तो जीआर मैनेजर अपने मजदूरों को भेजेगा, अपने वर्कर लोगों को वो भेजेगा और माल जो है अपने जीआर डिपार्टमेंट के अंदर रखवा लेगा, उसका इंस्पेक्शन वगैरह किया जाता है वो etcetera. Assuming everything is okay, जो ट्रक ड्राइवर है ना, जो ट्रक ड्राइवर है जीआर डिपार्टमेंट के मैनेजर को एक स्लिप देगा। That slip is called as delivery challan. जो जीआर डिपार्टमेंट का मैनेजर है वो पढ़ेगा, वहां पे लिखा होता है कि सप्लायर ने क्या-क्या माल भेजा है, ठीक है। इफ एवरीथिंग इज ओके, जो जीआर डिपार्टमेंट का मैनेजर है वो उसको उल्टा करेगा और उसके ऊपर लिख देगा received all the goods as per the order sent, और वो अपना साइन कर देगा, और उसका एक कॉपी चाहे तो वो निकाल सकता है, ठीक है। लेकिन जो ओरिजिनल है ट्रक ड्राइवर को वापस दिया जाता है, एंड ट्रक ड्राइवर जब भी वापस जाएगा ना, it will be given back to the supplier. Delivery challan is a certificate that goods have been delivered to the other person. तुमको डिलीवरी चालान का एक बेस्ट एग्जांपल आज की डेट के अंदर देता हूं। जब अमेजॉन से कोई भी पार्सल तुम लोग कुछ भी ऑर्डर करते हो, जब गुड्स आ जाते हैं तुम्हारे पास, तुमको एक मैसेज आता है ना, goods have been delivered. That in today's words is nothing but your kind of delivery challan, ठीक है। अभी गुड्स जो हैं जीआर डिपार्टमेंट के पास पहुंच गए, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, गुड्स रिसीविंग डिपार्टमेंट जो है ना, इंस्पेक्शन वगैरह करेगा, माल वगैरह वो खोलेगा, etcetera etcetera. If everything is okay, एक जीआर नोट जनरेट करेगा। GR note is generated in 5 copies. Which 5 copies? एक इधर, एक इधर, एक इधर, एक इधर, and one goes to the accounts team. कोई बोलता है सर हर एक को एक एक कॉपी क्यों? एक तो हम ही लोगों ने जनरेट किया, एक कॉपी हमारे पास। सप्लायर को मालूम होना चाहिए कि उसने क्या भेजा था, तो एक कॉपी उसके पास। सप्लायर को ऑर्डर किसने दिया था? परचेज डिपार्टमेंट ने। उनको मालूम होना चाहिए कि जो ऑर्डर दिया था वो आ गया है, ओके, तो एक कॉपी उनके पास। सर स्टोर्स डिपार्टमेंट के पास एक और कॉपी क्यों? एक तो परचेज डिपार्टमेंट को ऑर्डर किसने दिया था? स्टोर्स डिपार्टमेंट ने। That is one reason. Second main reason, जब भी इनको जीआर नोट मिलता है ना, that is a hint for the stores department कि माल कंपनी के अंदर आ चुका है, जगह खाली करवा लो, ताकि in this case the raw material can come inside. Okay, बस एक बार जीआर नोट मिल गया, उसके कुछ घंटे के अंदर goods receiving department will hand over the physical goods, okay, to the stores department. This is end of how the purchasing is done. तो इन लोगों ने ऑर्डर इनिशिएट किया था, ऑर्डर मिल गया, तुम्हारा जो आज गुड्स है फिर से उसका जो स्टॉक लेवल है वो बढ़ गया, ठीक है। लेकिन अभी तक ना परचेजेस का एंट्री पास नहीं हुआ। क्यों? एक मिनट, ये जीआर नोट 5 कॉपीज के अंदर जनरेट हुआ, 1 2 3 4, और फिफ्थ किधर चला गया? फाइनेंस डिपार्टमेंट को। यार ना फाइनेंस डिपार्टमेंट के अभी तक ना उनके पास यहां पर 2 वाउचर्स जनरेट हो गए इसी ऑर्डर के। कौन से दो? एक पहले परचेज रिक्विजिशन फॉर्म आया था, ओके, परचेज रिक्विजिशन फॉर्म आया था, और अभी और क्या आ गया? जीआर नोट आ गया, ठीक है। लेकिन अभी तक ये लोग ने ना परचेजेस के एंट्री नहीं पास की। क्यों? क्योंकि ना फाइनेंस डिपार्टमेंट वेट करता है कि सप्लायर इनवॉइस कभी रेस करेगा, बिल कभी रेस करेगा। जिस दिन सप्लायर बिल रेस करेगा उस दिन इन दिस पर्टिकुलर केस इन लोग के पास तीनों वाउचर्स आ गए। कौन से तीन vouchers? Purchase requisition form, GR note and invoice from the supplier. उस दिन For the first time finance department purchases का एंट्री पास कर लेगा। तो यार ना परचेज के लिए एक वाउचर नहीं होता, दो वाउचर नहीं होते, तीन वाउचर होते हैं। Purchase requisition form, GR note and invoice from the supplier, ठीक है। अच्छा, तुम लोगों ने माल सप्लायर लोगों से लिया, ठीक है, परचेजेस के एंट्री पास करे, तुमको माल अच्छा नहीं लगा, ठीक है, तो तुम लोग रिटर्न करोगे। जब रिटर्न करोगे ना, there is a system of debit notes and credit notes which are issued by either parties. वो मेरा क्रेडिटर है, वो मेरा सप्लायर है जो मेरे को माल भेज रहा है, लेकिन कुछ माल मैंने रिटर्न कर दिया, so I will be issuing debit notes. वो वाला चीज मैंने यहाँ पे जानबूझ के नहीं लिखा था क्योंकि that is not a internal system, that is a external system, लेकिन आप लोग लिख सकते हो। तो यहाँ पे लिख लेना debit notes issued, debit notes issued. तो परचेज रिटर्न का भी वाउचर जो है जनरेट हो गया, ठीक है। अभी लास्ट थिंग जो अगेन इस सिस्टम के अंदर नहीं है, मैंने यहाँ पे नोट के तौर पे लिखा हुआ है। एक दिन अपने को फिजिकल इंस्पेक्शन करने का था रॉ मटेरियल्स का, जो मैंने इससे पहले तुम लोग को एक्सप्लेन किया, ठीक है। तो स्टॉक चेकर जो है वो अकाउंट्स डिपार्टमेंट से स्टॉक लेगा, जिसको हम लोग कौन सा स्टॉक बोल देते हैं, बुक स्टॉक, BIN CARDS के हिसाब से स्टॉक लेगा और उसके बाद स्टॉक की काउंटिंग करेगा। Difference between book stock and physical stock will be called as stock shortage या स्टॉक सरप्लस। मेरे पहले वाले एग्जांपल्स के हिसाब से या फिर 10 यूनिट का स्टॉक शॉर्टेज हुआ या फिर 5 यूनिट का स्टॉक सरप्लस हुआ, ठीक है। जब भी ऐसा होगा तब वो जो स्टॉक चेकर है ना वो एक लास्ट वाउचर जनरेट करेगा, जो मैंने यहां पे लिखा है, when physical verification will happen, stock shortage या stock surplus will be noticed, material discrepancy form will be issued, sorry will be prepared in 2 copies. तो वो जो स्टॉक चेकर है ना वो 2 कॉपीज के अंदर ये वाला जो फॉर्म है तो वो जनरेट करेगा। ओके, इस फॉर्म को, इस वाउचर को हम लोग क्या बोलते हैं, मटेरियल डिस्क्रिपेंसी। वहां पे वो लिखेगा कि मेरे को पता चला इतने यूनिट्स का स्टॉक शॉर्टेज है, मेरे को पता चला इतने यूनिट्स का सरप्लस है, ठीक है। ऐसा ये वाला जो वाउचर है इसका 2 कॉपीज जनरेट होता है, one that goes to the accounts team and second that goes to the top management. Top management को पता होना चाहिए कि कंपनी के अंदर स्टॉक शॉर्टेज और सरप्लस क्या हो रहा है। जैसे ही अकाउंट्स डिपार्टमेंट को ये वाला वाउचर मिलेगा, वो लोग टॉप मैनेजमेंट से पूछेगा, सर ये वाला अ, अ, अमाउंट जो है, ये वाला जो शॉर्टेज वगैरह हुआ या जो सरप्लस हुआ, इसका इन्वेस्टिगेशन आप करने वाले हो कि नहीं करने वाले? अगर नहीं करने वाले तो फिर या एबनॉर्मल लॉस या COSTING पीएनएल अकाउंट के अंदर डाल दो, अगर करने वाले हो फिर सस्पेंस अकाउंट के अंदर डाल देना। तो ये लास्ट दोनों के लिए जो तुम्हारा वाउचर जनरेट होता है, that is called as which voucher यार, material discrepancy form. With this we will end everything that is in relation to all these particular things. तो मेरा ये वाला टेबल बनाने का एक ही एम था, that I tell you which all vouchers get generated over here, ठीक है। So these are the system of all the vouchers that are there in any damn company, ठीक है।
आजकल की दुनिया के अंदर तुमको एक और चीज बोल सकता हूं that things have started to get replaced by electronic things. Okay, शायद आजकल फिजिकल vouchers वगैरह वो ना हो, इन चीजों का एक ऑनलाइन वर्जन हो, लेकिन in every big company in some form और the other you will always see this particular thing. ठीक है, ये तुम्हारा जो एक्सप्लेनेशन है ये हो गया। तो 6 entries मेरे को तुमको 6 system of vouchers वो सिखाना था, that I have showed it to you. मैंने तुम लोग को यहाँ पे entries वगैरह भी सिखा दिया है। ठीक है, अभी तुम लोग एक काम जरा करो, अभी अपने को नेक्स्ट क्वेश्चन जो है स्टार्ट करने का है। जब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट कर रहे हैं उसके लिए ना मेरे को SLC अकाउंट वगैरह वो बराबर चाहिए, 2 या 3 पेज तक वो बनाना, क्योंकि sum is going to be quite big as such. ठीक है, मैं एक सेकेंड नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर एक बार वो पढ़ रहा हूं, फिर उसके बाद you all can try to be making that. ठीक है, question number 48 we are trying to be doing. पढ़िए जरा please. The following are the receipts and issues of materials in a factory during March. I'll come back to the previous view. ठीक है, March 1st, opening stock 500 units at 25. March 3rd, issued 70 units to department A. March 2nd, issued 100 units to department B. यार ना you pass the entries in date and time order. मैंने बोल दिया था, तो पहले March 2nd आएगा, फिर March 3rd. March 8 issued 80 units to department C. March 9th, 20 units transferred from A to B. March 13 received from suppliers 200 units at 24.50. उसके बाद March 14th return to stores 15 units at the rate of 24. March 16th issued 180 units. March 20 received from suppliers. March 24 issued. उसके बाद received, उसके बाद issued. March 27 return to stores 12 units out of the issue dated 16th. तो देखो मार्च 16th को 180 यूनिट्स इशू किया था, उसके यहाँ से 12 यूनिट्स रिटर्न आ गया। March 24th receive from suppliers 100 units at 25. You are required to prepare stores ledger account with particulars column on the basis of FIFO. ठीक है. The physical verification revealed that on 15th there was a stock shortage of 5 units. तो 15 तारीख को ना एक stock shortage था, कितने यूनिट्स का? 5 यूनिट का। तो 14th और 16th के बीच में एक एस्ट्रिक डाल के वो रख लिया ताकि वो भूलू ना। And another one on 27th of 8 units. तो 27th को अपार्ट फ्रॉम दिस ट्रांजैक्शन एक और ट्रांजैक्शन भी है कि अपने को शॉर्टेज पता चला, कितने यूनिट्स का बेटा? 8 यूनिट्स का पता चला। आपको क्या करना है, you are required to prepare stores ledger with particulars on the basis of first in first out. ठीक है, स्टार्ट करें हम लोग।
तो तुम लोग क्या करना, सुनो, एक ना ऐसा अकाउंट बनाओ, तकरीबन तीन साइड के लिए बना लेना। डेट आएगा, पर्टिकुलर्स आएगा, पर्टिकुलर्स के ना वो टू और बाय आएगा, रिसीट्स, इश्यूज, बैलेंस। तो in all we are going to be having 11 columns. ये तीन साइड के लिए वो बना लो और फिर उसके बाद हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। Pause the video now, make this particular thing, give the title first, लिखो stores ledger control account, stores ledger control account. अच्छा, हर एक पेज पर प्लीज टाइटल्स देना, हर एक पेज पे, और डेट के नीचे ना एक बार मार्च मंथ लिख ही लो, क्योंकि सारा क्वेश्चन मार्च मंथ के बारे में है, ठीक है। ये कर लो, अभी वीडियो पॉज कर लो और स्टार्ट तब करेंगे once your job is done, ठीक है। पॉज द वीडियो नाउ। चलो ये वाला काम आप लोग कर लो। आज का लेक्चर हम लोग थोड़ा सा कट शॉर्ट करते हैं क्योंकि this question is big, I would like to devote some time, and next question is slightly connection of it. तो इसके लिए ना मैंने जब क्वेश्चन पढ़ा तो भी थोड़ा सा वो जल्दी ही किया, लेकिन आपके लिए एक homework है जो मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आ, ये जो भी मैंने आप लोग को एक्सप्लेन किया ना, जो भी मैंने आप लोग को एक्सप्लेन किया, व्हाट विल आई वांट कि आप लोग ये वाली चीज अपने वर्ड्स के अंदर किधर ना किधर लिख के रखो, the way that I have explained. In case you all want, watch the lecture again, लेकिन I want all those things to be written, okay. या फिर ये वाला जो डायग्राम है आप एक और बार तो वो बना के रखो किधर in a very neat manner, okay. But I will want that you all know this particular thing, especially names of all the vouchers in a proper way.